नमस्कार दोस्तों आज मैं आपके लिए एक घर पर बना एक ऐसा कफ सिरप लेकर आया हूं जो कितनी भी पुरानी से पुरानी आपकी खांसी, बलगम हो, फेफड़ों में जमा पड़ा बलगम हो, उसको भी बाहर निकाल देगा। ये इतना कारगर है। और दोस्तों मैं इसकी तारीफ क्या करूं, इसकी तारीफ तो आप करेंगे। यदि आप इस नुस्खे को, इस कफ सिरप को अपने घर पर बनाकर प्रयोग करेंगे तो दोस्तों आप इसकी तारीफ किए बिना नहीं रह पाएंगे, क्योंकि इसका असर आपको पहले ही दिन से दिखाई देगा। और दोस्तों आपने इस कफ सिरप को इसका 1 चम्मच दिन में 3 से 4 बार लेना है और पहले ही दिन चाहे आपकी जो खांसी जुकाम हो वो सालों पुराना हो दोस्तों वो भी सही हो जाएगा। इतना कारगर है कफ सिरप ये। और दोस्तों इसको बनाना भी बिल्कुल आसान है, क्योंकि इसको बनाने के लिए मैं जिस जिस सामग्री का प्रयोग कर रहा हूँ वो सब सामग्री आपको अपनी रसोई में ही मिल जाएगी, यानी आपको कहीं से बाहर से लाने की भी ज़रूरत नहीं है। और आप अपने घर पर अपने हाथ से बना रहे हैं तो आपको इस बात की भी श्योरिटी है कि आप जो बना रहे हैं उसमें सारी अच्छी अच्छी चीज़ें ही आप डाल रहे हैं। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं आज की अपनी इस वीडियो को। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। दोस्तों इस नुस्खे को, इस कफ सिरप को बनाने के लिए जो हमें सबसे पहली सामग्री चाहिए, सबसे पहले तो हमें चाहिए कोई मोम जस्ता। हम इसमें मोम जस्ते का ही प्रयोग करेंगे, हम इसको ग्राइंडर में ग्राइंड नहीं करेंगे इस नुस्खे को। और वैसे भी जब भी आप कोई दवाई अपने घर पर बनाएं तो उसको आपको ग्राइंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि ग्राइंड करने से क्या होता है कि उसके आधे जो गुण होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। हमेशा आपको मोम जस्ते का प्रयोग करना चाहिए यदि आप चाहते हैं कि आपकी दवाई पूरा असर करे। अब इसके लिए जो सबसे पहले आपको चाहिए वो चाहिए 8 से 10 काली मिर्च। ये देखिए दोस्तों, आप 8 से 10 आपने काली मिर्च लेनी है और इस मोम जस्ते में डाल देना है और इनको आपने हाथ से अच्छी तरह से कूटना है धीरे धीरे करके। ये देखिए जैसे हम कूट रहे हैं आपने भी ऐसे ही इनको कूटना है और इनको मोटा पेस्ट नहीं, आपने बारीक पेस्ट बनाना है, बारीक सा कि पाउडर बनाना है, क्योंकि जैसे अगर ये मोटे होंगे तो जब आप इसका सेवन करेंगे तब आपको प्रॉब्लम आएगी, तब आपको इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा और ये मुंह में भी रड़केंगे। तो आपने इसका फाइन सा पाउडर बनाना है। अभी हम इसमें और भी चीज़ें डालेंगे तो धीरे धीरे उनका पाउडर बनाते रहेंगे। दोस्तों जो काली मिर्च होती है वो छाती और गले के रोगों के लिए बेहद कारगर दवा की तरह काम करती है और सर्दी जुकाम में तो बेहद कारगर असर करती है, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। अब जो अगली इसमें आपने सामग्री लेनी है वो लेनी है दोस्तों 4 लौंग। ये आपने इस तरह से लौंग लेनी है, जो आपने लौंग लेनी है वो फूल वाली लौंग लेनी है। तो आपने ये 4 लौंग भी इसके अंदर डालकर इसको भी कूटना है। दोस्तों लौंग की तासीर भी गर्म होती है और सर्दी जुकाम के लिए बेहद कारगर दवा बन जाती है लौंग भी। अब जो इसमें अगली सामग्री हम डालेंगे वो डालेंगे दालचीनी। दालचीनी का हम थोड़ा सा टुकड़ा डालेंगे, एक छोटी सी स्टिक दालचीनी की डालेंगे। वो हम इसलिए डालेंगे, इस औषधि को, इस दवाई को और भी अधिक पावरफुल और भी अधिक कारगर बनाने के लिए हम इसको भी हल्का हल्का सा कूटेंगे। हमने इन तीनों सामग्री को कूट कर अच्छी तरह से पाउडर बना लेना है और आपने ग्राइंड नहीं करनी है, जैसे कि मैं पहले बता चुका हूँ। आपने मोम जस्ते का ही प्रयोग करके इनको अच्छी तरह से बारीक पाउडर बनाना है। ये देखिए दोस्तों, जैसे हमने कूट कर इसका बारीक पाउडर बना लिया, आपने भी इसका बारीक पाउडर बना लेना है। पर अभी तक ये नुस्खा हमारा कंप्लीट नहीं हुआ, तो आप इसको लास्ट तक देखते रहिए, आप स्किप करने की गलती मत करना, क्योंकि आपसे कोई ऐसी चीज़ छूट जाएगी जिससे इसका महत्व बढ़ेगा और आपका नुस्खा काम नहीं करेगा। तो इसलिए आप बिना स्किप किए देखते रहिए। और इस वीडियो के आखिर में हम आपको ये भी बताएंगे कि आपको कैसे लेना है, आपके बच्चों को कैसे लेना है, यानी हर एज ग्रुप के अकॉर्डिंग हम इस नुस्खे को बताएंगे। अब दोस्तों आपने क्या करना है, अदरक का टुकड़ा लेना है 2 इंच के बराबर और आपने इसको छीलकर, इसको अच्छी तरह से धोकर छीलकर साफ कर लेना है। अब हमने क्या करना है, इस अदरक का हमने जूस निकालना है, रस निकालना है। आप दोस्तों इसको ऐसे कूट कर रस निकाल सकते हैं, ग्राइंडर करके मिक्सर में रस निकाल सकते हैं, या कद्दूकस करके भी रस निकाल सकते हैं। जैसे हम इसको कद्दूकस कर रहे हैं। आपने क्या करना है, इसको कद्दूकस करना है बारीक वाले से और अच्छी तरह से कद्दूकस करके, और कोई साफ कपड़ा लेना है, क्योंकि हम दवाई बना रहे हैं इसलिए साफ कपड़े का होना ज़रूरी है और आपके हाथों का भी साफ होना ज़रूरी है ताकि उसमें दवा में कुछ कीटाणु ना मिले। तो आप साफ कपड़ा लेकर उसमें अदरक डालकर उसको अच्छी तरह से भींचकर इसका रस निकालिए और आपका रस 1 चम्मच के जितना रस निकल आएगा। जैसे ये हमारा निकला है, आपका भी ऐसे ही निकल जाएगा। और ये जो अदरक बचा दोस्तों, आपने इसको फेंकना नहीं है, आप इसका चाय में प्रयोग कर सकते हैं या किसी और सब्जी बनाने में, किसी भी रेसिपी में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि अभी भी इसमें गुण है। अब आपने जो वो तीनों चीज़ें मिलाई थी, काली मिर्च, लौंग और दालचीनी, उन सब को अदरक के रस में आपने मिला देना है, अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। पर ये अभी भी हमारा नुस्खा कंप्लीट नहीं हुआ, क्योंकि अभी हम इसमें और चीज़ें मिलाएंगे इसकी पावर को बढ़ाने के लिए। अब दोस्तों अगली जो चीज़ इसमें हम मिलाएंगे वो मिलाएंगे हल्दी पाउडर। आपने 1/4 छोटा चम्मच हल्दी का लेकर जैसे ही हमने लिया और इसमें मिलाया, आपने भी ऐसे ही मिलाना है। दोस्तों हल्दी एंटीबायोटिक की तरह काम करती है और हमारे शरीर के लिए बहुत कारगर दवा है। हमारे शरीर की इम्यून पावर को बूस्ट करती है, जिससे कि हम सर्दी खांसी जैसी छोटी मोटी बीमारियों से बचे रहते हैं। अब जो अगली चीज़ आपने इसमें मिलानी है वो मिलानी है दोस्तों इसमें शहद। और शहद हमने लिया है इसमें 4 चम्मच। वो इसलिए हमने लिया है, एक तो शहद इसके गुणों को बढ़ाएगा, दूसरा क्या है कि ये आपको इसका टेस्ट भी अच्छा लगे, इसलिए हमने 4 चम्मच का इसमें शहद का प्रयोग किया है, क्योंकि आप इसमें बच्चों के लिए भी ले सकते हैं, सबको दे सकते हैं इस नुस्खे को, इसका किसी भी तरह का कोई भी नुकसान नहीं है। अब ये 4 चम्मच जैसे हमने शहद मिलाया और इसको हमने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया। ये ऑलमोस्ट हमारा नुस्खा रेडी है, हमारी कफ सिरप दवा रेडी है। आप इसका ऐसे भी सेवन कर सकते हैं, लेकिन हम क्या करेंगे, इसके गुणों को और भी अधिक बढ़ाएंगे, जिससे कि ये दवा आपको एक ही दिन आप 3 से 4 बार लेना और एक दिन में ही आपकी खांसी को, सर्दी खांसी को छूमंतर की तरह गायब कर दे और जो आपकी छाती में सालों से जमा कफ है ना, उसको भी बाहर निकाल दे। साइनस के रोगियों के लिए भी एक कारगर दवा की तरह काम करे। अब दोस्तों इसमें हम डालेंगे जायफल, और जायफल आपने कितना डालना है, आपने जायफल को घिसकर आधी से एक चुटकी का ही प्रयोग करना है, यानी थोड़ा सा जायफल प्रयोग करना है। थोड़ा सा जायफल ही बेहद है इस नुस्खे की पावर को बढ़ाने के लिए। आपने जायफल अधिक नहीं डालना है क्योंकि जायफल बहुत अधिक गर्म होता है और ये सभी चीज़ें गर्म है, इसलिए हम थोड़े से जायफल का प्रयोग करेंगे। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और दोस्तों ये हमारी कफ सिरप रेडी हो गई हमारे सेवन के लिए। अब हम इसका सेवन करना है हमें। हम इसका सेवन कैसे करें, किस उम्र के लोगों को कितना सेवन करना चाहिए, आइए अब वो जानते हैं। दोस्तों जितने भी बड़े आदमी हैं 18 साल से अधिक के, उनको इसके 1 चम्मच का सेवन दिन में 3 से 4 बार करना है। और 18 साल से नीचे यानी टीनेज की अगर हम बात करें, 7-8 से लेकर 18 साल तक के बच्चों को आपने इसका आधा चम्मच देना है। 1 साल से ऊपर और 7-8 साल से नीचे के बच्चों को आप इसको उंगली की सहायता से चटा दीजिए। ये आपने डोज रखनी है, पर आपने 1 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए इसका प्रयोग नहीं करना है, मैं उसकी सलाह नहीं दूंगा। तो दोस्तों यदि आप इसका इस तरह से प्रयोग करेंगे तो इस सर्दी खांसी के लिए आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप घर पर ही इसका बड़े अच्छे से इलाज कर पाएंगे और एक ही दिन में आपको इसका असर दिखेगा। और दोस्तों ये जो नुस्खा हमने बनाया ना, ये सिर्फ कफ सिरप के लिए ही काम नहीं करेगा, उन सब की इम्यूनिटी को बढ़ाने में भी कारगर तरीके से काम करेगा, वेट को बैलेंस का भी काम करेगा, यानी आम के आम और गुठलियों के दाम। आपने एक चीज के लिए नुस्खा लिया और फायदे बहुत सारे उठाए। ऐसा है ये आज का हमारा कफ सिरप। तो दोस्तों आप अपने घर पर बनाइए और इसका प्रयोग कीजिए और अपनी सर्दी खांसी और बलगम जैसी समस्याओं का समाधान कर दीजिए। दोस्तों यदि आपको इस वीडियो से जानकारी कुछ मिले तो आप हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी इस वीडियो को देखकर अपने लिए जो आप फायदा उठा रहे हैं वो भी उठा सकें। और दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप नए हैं तो आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल के आइकॉन को भी दबा दीजिए, क्योंकि तब जब भी हम नई वीडियो डालेंगे तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप उसको देखकर अपने लिए फ़ायदा उठा सकेंगे। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.